आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 9th Hindi NCERT Sparsh book का पाठ तीन, तुम कब जाओगे अतिथि। इसके लेखक हैं शरद जोशी और पहले हम उनकी जीवनी यानी जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे। शरद जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में 21 मई 1931 को हुआ। इनका बचपन कई शहरों में बीता। कुछ समय तक ये सरकारी नौकरी करते रहे, फिर इन्होंने लेखन को ही अपनी आजीविका के रूप में अपना लिया, यानी उसको अपना व्यवसाय बना लिया। इन्होंने आरंभ में कुछ कहानियाँ लिखी, फिर पूरी तरह से व्यंग लेखन में ही ये जुट गए। इन्होंने व्यंग लेख, व्यंग उपन्यास, व्यंग कॉलम के अतिरिक्त हास्य व्यंग्यपूर्ण धारावाहिकों की पटकथाएँ और संवाद भी लिखे। हिंदी व्यंग को प्रतिष्ठा दिलाने वाले प्रमुख व्यंगकारों में शरद जोशी भी एक हैं। शरद जोशी की प्रमुख व्यंग कृतियाँ हैं परिक्रमा, किसी बहाने जीप पर सवार इल्लियाँ, तिलस्म, राह किनारे बैठ, दूसरी सतह, प्रतिदिन और दो व्यंग नाटक हैं, अंधों का हाथी और एक था गधा। एक उपन्यास है, मैं मैं, केवल मैं, उर्फ कमल मुख बीए। तो ये तो इनकी कृतियाँ हो गईं। शरद जोशी की भाषा अत्यंत सरल और सहज है, यानी आसानी से समझने वाली। मुहावरे और हास परिहास का हल्का स्पर्श देकर इन्होंने अपनी रचनाओं को अधिक रोचक, मज़ेदार बनाया है। धर्म, अध्यात्म, राजनीति, सामाजिक जीवन, व्यक्तिगत आचरण, कुछ भी शरद जोशी की पैनी नज़र से बचा नहीं है, यानी अपनी कृतियों में उन्होंने इन सब चीज़ों को अपनाया है। इन्होंने अपनी व्यंग रचनाओं में समाज में पाई जाने वाली सभी विसंगतियों को बेबाक चित्रण किया है। पाठक इस चित्रण को पढ़कर चकित भी होता है और बहुत कुछ सोचने को विवश भी। ऐसी होती हैं इनकी कृतियाँ। प्रस्तुत पाठ तुम कब जाओगे अतिथि में शरद जोशी ने ऐसे व्यक्तियों की खबर ली है, यानी ऐसे व्यक्तियों के बारे में बताया है जो अपने किसी परिचित या फिर रिश्तेदार के घर बिना किसी सूचना के चले जाते हैं और फिर जाने का नाम ही नहीं लेते। भले ही उनका टिके रहना मेज़बान को कितना ही भारी क्यों ना पड़ जाए, यानी जहाँ पर वो पहुँचते हैं उसके लिए चाहे कितनी मुश्किलें आ जाएं, लेकिन ये ये वहाँ से टस से मस नहीं होते। अच्छा अतिथि कौन होता है? वह जो पहले से अपने आने की सूचना देकर आए और एक दो दिन मेहमानी करवा के विदा हो जाए, या फिर वह जिसके आगमन के बाद मेज़बान वह सब सोचने पर विवश हो जाए जो इस पाठ के मेज़बान निरंतर सोचते रहे। तो चलिए पाठ पढ़ते हैं।
तुम कब जाओगे अतिथि? आज तुम्हारे आगमन के चतुर्थ दिवस पर यह प्रश्न बार बार मेरे मन में घुमड़ रहा है, तुम कब जाओगे अतिथि? यानी जब से वो मेहमान आया है, उसको आए चार दिन हो गए हैं, लेकिन फिर भी वो वहाँ से जाने का नाम नहीं ले रहा है। इसलिए लेखक के मन में ये प्रश्न बार बार घुमड़ रहा है, यानी घूम रहा है कि अब अतिथि तुम कब जाओगे? तुम जहाँ बैठे निसंकोच सिगरेट के धुआँ फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है, देख रहे हो ना? इसकी तारीख अपनी सीमा में नम्रता से फड़फड़ाती रहती है। यानी जहाँ पर मेहमान जो थे वो निसंकोच भाव से बगैर किसी संकोच के सिगरेट के धुएँ के छल्ले बना रहे थे, उसी के ठीक सामने एक कैलेंडर लगा था, जिसे दिन ब दिन जो लेखक थे वो फाड़ कर दिन बदलते थे और ये जताने की कोशिश करते थे कि तुम्हें आए चार दिन पूरे हो गए हैं। इसकी तारीखें अपनी सीमा नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं, यानी हर रोज़ एक तारीख जो है वो बदल जाती है। विगत दो दिन से मैं तुम्हें दिखा कर तारीखें बदल रहा हूँ। विगत यानी बीते हुए, तो बीते हुए दिनों में मैं दो दिन से तुम्हें दिखा दिखा कर तारीख बदल रहा हूँ और तुमको इसलिए बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि तुम्हें आए अब कुछ दिन हो गए हैं और तुम्हें अब अपने घर जाना चाहिए। तुम जानते हो, अगर तुम्हें हिसाब लगाना आता है तो आज तुम्हें आए पूरा चौथा दिन हो गया है। तुम्हारे सतत, सतत यानी लगातार, आतिथ्य यानी आओ भगत को, यानी तुम्हारा जो सेवा भाव की जा रही है, तुम्हारा जो स्वागत किया जा रहा है, उसके लिए तुम्हें चौथा दिन हो गया है और तुम्हारे जाने की कोई संभावना दिखाई ही नहीं देती। मतलब बिल्कुल भी ऐसा लगता ही नहीं कि तुम जाना चाहते हो। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद वे दोनों एस्ट्रोनॉट्स भी इतने समय चाँद पर नहीं रुके थे जितने समय तुम एक छोटी सी यात्रा कर मेरे घर आए हो। तो ये यहाँ पर लेखक जो हैं व्यंग करते हैं कि एस्ट्रोनॉट्स भी चाँद की यात्रा करके वापस आ गए और तुम तो अभी भी मेरे घर पे जमे हुए हो। तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके हो। तुमने एक अंतरंग निजी संबंध मुझसे स्थापित कर लिया है। तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बेचैनी चट्टानें देख ली हैं। तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके हो। तो यहाँ पर लेखक जो हैं बार बार ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया तुमने मेरे घर में अपने चरणों की एक छाप छोड़ दी है और तुमने मुझसे एक अंतरंग का मतलब होता है काफ़ी गहरा घनिष्ठ रिश्ते स्थापित कर लिया है। अब तो तुम मेरी आर्थिक सीमाओं को, यानी जो मेरे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती हैं, उन्हें भी देख चुके हो।
तुम मेरी जो मिट्टी है उसे भी खोद चुके हो, अब तुम कब जाओगे अतिथि? तुम्हारे जाने के लिए ये उच्च समय अर्थात हाई टाइम है, यानी बिल्कुल ठीक समय है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी नहीं पुकारती? क्या तुम जहाँ से आए हो वो धरती तुम्हें याद नहीं आती? उस दिन तब तुम आए थे, मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से धड़क उठा था। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ कांप गया था। यानी जिस दिन लेखक ने अपने मेहमान को देखा तो उनका बटुआ, यानी उनका जो पैसे का फाइनेंशियल स्टेटस है, वही समझ में आ गया था कि अब कुछ ऐसा होने वाला है जो मेरे लिए उचित नहीं है। उसके बावजूद एक स्नेह भीगी मुस्कुराहट के साथ मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते किया था। यानी जब मुझे आशंका हुई उसके बाद भी मैंने तुम्हारा पूरे तहे दिल से स्वागत किया। मेरी पत्नी ने भी तुम्हारा सादर नमस्ते किया। तुम्हारे सम्मान में ओ अतिथि, हमने रात के भोजन में एकाएक उच्च मध्यम वर्ग के डिनर में बदल दिया। यानी मैंने तुम्हारी खूब खातिरदारी करी। तुम्हें स्मरण होगा, स्मरण यानी याद होगा कि दो सब्जियों और रायते के अलावा हमने मीठा भी बनाया था। यानी खाना पूरी तरह से अच्छे से जैसे मेहमान को खिलाते हैं वैसे तुम्हें भी खिलाया था। इस सारे उत्साह और लगन के मूल की एक आशा थी। आशा कि तुम दूसरे दिन किसी रेल से एक शानदार मेहमान नवाजी की छाप अपने हृदय पर लेकर चले जाओगे। यानी भाई मेहमान एक दो दिन के लिए आते हैं, मेहमान नवाजी कर लो, फिर वो चले जाते हैं। यही सोचकर लेखक ने उस दिन उन्हें बहुत अच्छे से डिनर करवाया था। हम तुमसे रुकने के लिए आग्रह करेंगे, मगर तुम नहीं मानोगे और एक अच्छे अतिथि की तरह चले जाओगे। आग्रह करना यानी विनती करना। पर ऐसा नहीं हुआ। दूसरे दिन भी तुम अपनी अतिथि सुलभ मुस्कान लिए घर पर ही बने रहे। हमने अपनी पीड़ा पी ली। अब जो तकलीफ हमें हुई, हमने उसको सोच लिया कि चलो एक दिन और सही, कि तुम ही प्रसन्न बने रहो। स्वागत सत्कार के जिस उच्च बिंदु पर हम तुम्हें ले चुके थे, वहाँ से नीचे उतर हमने फिर दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की और रात्रि में तुम्हें सिनेमा दिखाया। यानी अगले दिन भी हमने तुम्हारा खूब स्वागत सत्कार किया। तुम्हारे वेलकम में कोई भी कमी नहीं छोड़ी। हमारे सत्कार की ये आखिरी छोर थी, छोर यानी किनारा, कि भाई अब बस, अब तुम्हारा इससे ज़्यादा हम सत्कार नहीं कर सकते, जिसके आगे हम किसी के लिए नहीं बढ़े। हमने तो अगले दिन भी दोपहर का भोजन लेखक ने काफ़ी आदर सत्कार के साथ किया। शाम को यानी रात में सिनेमा, मूवी वगैरह भी दिखाई। उसके बाद भी उन्होंने सोचा कि अब ये जो सत्कार है उसका आखिरी छोर यानी अंतिम किनारा है और अब हम इसके आगे नहीं बढ़ सकते। इसके तुरंत बाद भावभीनी विदाई का वह भीगा हुआ क्षण आ जाना चाहिए था, जिसमें तुम हमसे कहते कि अब हम चल रहे हैं और हम तुम्हें विदा करते स्टेशन छोड़कर आते।
मगर ऐसा तुमने कुछ किया ही नहीं। तीसरे दिन की सुबह तुमने मुझसे कहा, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। यह आघात अप्रत्याशित था। इसकी चोट मार्मिक थी। मार्मिक होती है जो मन को छू जाए, हृदय को छूने वाली, और अप्रत्याशित होती है कि मतलब जो आकस्मिक हो, अचानक हो, जिसकी हम सोच मतलब कोई कल्पना भी ना कर रहे हों। आघात का मतलब होता है चोट। तो ये जो बात उन्होंने कही वो बिल्कुल अप्रत्याशित थी, अचानक कही गई थी और दिल को चोट पहुँचाने वाली थी। तुम्हारे सामीप्य की वेला एकाएक यों रबर की तरह खिंच जाएगी, इसका मुझे अनुमान ना था। सामीप्य होता है निकटता, और अब तुम यहाँ पर रुक जाओगे ये मुझे मैंने सोचा नहीं था। पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। अब यहाँ पर अतिथि देवो भव जो कहा जाता है वो चीज़ उनके मन से थोड़ा सा खिसक रही थी। उसके लिए उनको सोचना पड़ रहा था कि जो मेहमान है वो हमेशा देवता हो ऐसा नहीं होता, वह भी मनुष्य है और थोड़ा थोड़ा राक्षस भी। किसी लॉन्ड्री पर दे देते जल्दी धुल जाएँगी, मैंने कहा। मन ही मन एक विश्वास पल रहा था कि तुम्हें जल्दी जाना है। कहाँ है लॉन्ड्री, चलो चलते हैं, मैंने कहा और अपनी सहज बनियान पर औपचारिक कुर्ता डालने लगा। कहाँ जा रहे हैं, ऐसा पत्नी ने पूछा। मैंने कहा, इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने हैं। मेरी पत्नी की आँखें एकाएक बड़ी हो गईं। आज से कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आँखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। अब जब वे आँखें बड़ी होती हैं तो मन छोटा होने लगता है। वे इस आशंका और भय से बड़ी हुई थी कि अतिथि अधिक दिनों ठहरेगा। तो यहाँ पर उनकी पत्नी और वो दोनों ही काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि जो मेहमान हैं वो तो अब जाने का नाम ही नहीं ले रहे, उन्हें तो अपने कपड़े लॉन्ड्री में धुलवाने हैं जिसमें तो कुछ समय लग जाएगा और वो तब तक घर पर ही रहेंगे। और आशंका निर्मूल नहीं थी। अतिथि तुम जा नहीं रहे, लॉन्ड्री पर दिए कपड़े धुलकर आ भी गए और तुम अभी भी यहीं हो। तो जो उन्हें आशंका हो रही थी वो मूल रहित नहीं थी। ऐसा नहीं था कि उन्होंने बेवजह ही आशंका की हो। तुम्हारे भरकम शरीर में सिलवटें पड़ी चादर बदली जा चुकी है और तुम यहीं हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट धीरे धीरे फीकी पड़ रही है, यानी गायब हो गई है, लुप्त हो गई है, फिर भी तुम यहीं हो। ठहकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे अब दिखाई नहीं पड़ते। यानी जब तुम आए थे तो हमें उत्साह था और अब तो ठहके यानी अब तो हँसी के जो रंगीन गुब्बारे हैं वो भी कहीं नहीं दिखाई पड़ रहे हैं। बातचीत की उछलती हुई गेंद चर्चा के क्षेत्र के सभी कोनलों के टप्पे खाकर फिर सेंटर पर आकर चुप पड़ी है, यानी अब तो कोई बातचीत भी नहीं हो रही है।
कोनलो होता है यानी कोनो कोनो से, और अब वो भी नहीं हो रही है। अब इसे ना तुम हिला रहे हो, ना मैं। कल से मैं उपन्यास पढ़ रहा हूँ और तुम फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हो। यानी अब ना तो कोई बातचीत है, ना कोई ठहाके हैं, सब ऊब चुके हैं। लेकिन फिर भी अतिथि नहीं जा रहे। शब्दों का लेन देन मिट गया और चर्चा का विषय बन चुका। परिवार, बच्चे, नौकरी, फ़िल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महँगाई, साहित्य और यहाँ तक कि आँख मार मार कर हमारी पुरानी प्रेमिकाओं का ज़िक्र भी कर लिया गया। अब एक चुप्पी है। हर तरह की, हर विषय पर बात हो चुकी है, लेकिन अब बस एक चुप्पी है। सौहार्द अब शैने शैने, सौहार्द होता है मैत्री या फिर भाईचारा। शैने शैने यानी धीरे धीरे। अब ये सब चीज़ जो है वो बोरियत में बदल गई है। भावनाएँ गालियों का स्वरूप ग्रहण कर रही हैं, यानी धीरे से अंदर से मन करता है कि इनको कोसें, गालियाँ दें, पर तुम जा ही नहीं रहे। किस अदृश्य गोद से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है? मैं इस भेद को सपरिवार नहीं समझ पा रहा हूँ। मैं जान ही नहीं पा रहा हूँ कि तुम हमारे घर पर अभी भी क्यों रुके हुए हो। बार बार ये प्रश्न उठ रहा है, तुम कब जाओगे अतिथि? कल पत्नी ने धीरे से पूछा था, कब तक टिकेंगे ये? मैंने कंधे उचका दिए, क्या कह सकता हूँ? मैं तो आज खिचड़ी बना रही हूँ, हल्की रहेगी। तो पत्नी ने कहा कि भाई अब रोज़ रोज़ तो मैं जो खाना और पकवान बना रही थी, मैं थक चुकी हूँ और आज मैं खिचड़ी बनाऊँगी, हल्की भी रहेगी, काम भी हल्का रहेगा। इस बात पर लेखक ने कहा हाँ ठीक है, तुम बनाओ। सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो चुकी थी। जो भी वेलकम करना था, सत्कार होता है वेलकम करना, और अब जो वेलकम था वो सब ख़त्म हो चुका था। डिनर से चले थे, खिचड़ी पर आ गए। अब भी अगर तुम अपने बिस्तर को गोलाकार रूप नहीं दे प्रदान करते हो तो हमें उपवास तक जाना होगा। मतलब पहले तो बढ़िया बढ़िया भोजन कराया, अब बात खिचड़ी पर आ गई है। लेकिन अगर अभी भी जो मेहमान हैं वो नहीं गए तो उपवास की बारी आ जाएगी, यानी भूखे रहना पड़ेगा। तुम्हारे मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं, संक्रमण यानी इन्फेक्शन। तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है। तुम जाओ ना अतिथि, तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है ना, मैं जानता हूँ। दूसरों के यहाँ अच्छा लगता है। अगर बस चलता तो सभी लोग दूसरों के यहाँ रहते, पर ऐसा तो नहीं हो सकता ना। अपने घर की महत्ता की गति इसी कारण गाए गए हैं कि हम कहीं भी जाएँ, हमें अपने घर में आके जो सुकून मिलता है वो कहीं नहीं मिलता। होम को इसी कारण तो स्वीट होम कहा गया है। दूसरे लोग के होम को स्वीटनेस के काटने ना दौड़ें। तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है, पर सोचो प्रिय कि शराफत भी कोई चीज़ होती है। गेट आउट भी एक वाक्य है जो बोला जा सकता है, और ऐसा ना कहना पड़े इससे पहले आप यहाँ से चले जाएँ, प्रस्थान करें।
अपने खर्राटों से एक और रात गूंजायमान करने के बाद कल जो किरण तुम्हारे बिस्तर पर आएगी, वह तुम्हारे यहाँ आगमन के बाद पांचवें सूर्य की परिचित किरण होगी। यानी अब तुम्हें आए बहुत दिन हो गए और अब तुम्हें अच्छे से जाना चाहिए। गूंजायमान का मतलब होता है गूंजा हुआ, जो ये खर्राटे रात को लेते थे, उनकी आवाज़ों के बारे में बात हो रही है। आशा है वह तुम्हें चूमेगी और तुम घर लौटने का सम्मानपूर्ण निर्णय ले लोगे। मेरी सहनशीलता का वह अंतिम सुबह होगी। अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये जो आने वाली सुबह है, वो मेरे लिए अब आखिरी सुबह है जिसमें मैं तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ। उसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर सकूँगा और लड़खड़ा जाऊँगा। मेरे अतिथि, मैं जानता हूँ कि अतिथि देवता होता है, पर आखिर मैं भी मनुष्य हूँ, मैं कोई तुम्हारी तरह देवता नहीं। एक देवता और एक मनुष्य अधिक देर साथ नहीं रहते। देवता दर्शन देकर लौट जाते हैं। तुम लौट जाओ अतिथि, इसी में तुम्हारा देवत्व सुरक्षित रहेगा। यानी मैं जो तुम्हें देवता स्वरूप देखता हूँ और तुम चाहते हो कि वो चीज़ सुरक्षित रहे तो तुम्हें अगली सुबह लौट जाने का निर्णय लेना पड़ेगा। ये मनुष्य अपनी वाली पर उतरे, उसके पूर्व तुम लौट जाओ। उफ, तुम कब जाओगे अतिथि? तो यहाँ जो हैं लेखक, उनके आने से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए थे। उन्होंने आदर सत्कार तो किया, मगर वो वहाँ पर बस ही गए थे। इसी कारण उनके मन में वो जो भावना होती है अतिथि देवो भव की, वो हिल गई, उसकी जड़ें जो थीं वो हिल गईं। तो ये पार्ट हो गया, इसके प्रश्नोत्तर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइएगा। धन्यवाद। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।